हेलो दोस्तों मेरी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज बनाते हैं बनाना सेख हेलो दोस्तों ये मैंने चार केला लिये इनको छोड़े टुकडों में काट लिया है और ये एक इसमिस और बदाम जिसको भीगोके रख दिया था थोड़े देर के लिए और फिर इसको मतलब पानी को निकाल देंगे और ये बदाम लिये ये चिन्नी लिये तीन-चार चमच और ये चेरी लिये ये मैंने केसर का दूद लिया है जिसमें केसर को भिगो के रख दिया था अब ये केसर अपना कलर को छोड़ दिया है और अब ये सादा दूद लिया है जो ठंडा दूद लिया है वो गरम दूद लिया था मैंने अब हमने मिक्सी लिये उसके जार में थोड़ा सा दूद रखेंगे और ये काजू और ये किसमिस और बदाम इनको ग्राइंड कर लेंगे इसमें काजू किसमिस और बदाम को एक मिक्स के लिए ग्राइंड कर लिया है अब ही केड़ कपीस को छोट छोटे काटे वही थी उनको इसमें मिक्सी में डाल देंगे अब ही आदा गिलास दूद भी एड़ कर देंगे इसमें ये बाकी बचाओए दूद है ये डाल देंगे इसमें और ये केसर का जो मैंने दूद लिया था वो भी इसमें डाल देंगे ताकि इसका कलर येलो हो जाए अभी इसमें चीनने डाल देंगे अभी इसको गिलास में डाल देंगे देखो हमारा दूद बनके तयार हो गया है अभी इसमें ठोड़ी चैरी डाल देंगे अभी हमारा जूद बनके तयार हो गया है ये जूद बड़ा एल्टी होता है अगर मेरी रेसिपी अच्छे लगी तो प्लिज लाइब शेयर और सुब्सक्राइब करना और केमेंट करना मत बूल